कोई समय बर्बाद नहीं करना, सीधा लिखिए। ज्वार और, अरे भाई साहब ज्वार और मक्का कट गए आपके, ज्वार और मक्का कट गए। अरे अरे अरहर, ज्वार ज्वार मक्का कट, कट फॉर कर्नाटक। ज्वार मक्का और अरहर के उत्पादन में पहला स्थान है कर्नाटक का। दोबारा किसी से बोल के देखिए आप, फटाफट, कुछ मत कीजिए। अरे भाई साहब, अरे ज्वार मक्का कट गए हैं भाई साहब, अरे ज्वार मक्का कट गए, ज्वार मक्का कट गए। वास्तव में जो सीजन है इस समय मक्का की फसल पूरी तरह कट चुकी है और खेतों तक मक-, खेतों से मक्का घर पहुंचने लग गई है इस समय अभी की स्थिति। अरे अरे का मतलब क्या निकाला? अरहर। अरे का क्या मतलब निकाला? अरहर। अरहर के उत्पादन में पहला स्थान किसका है? कर्नाटक, कर्नाटक। दूसरा अरे ज्वार, ज्वार उत्पादन में पहला स्थान किसका है? कर्नाटक। कट। ज्वार मक्का, मक्का उत्पादन में पहला स्थान किसका है? कर्नाटक का। अब हम लोग जो बात करने वाले हैं इस वीडियो में, संपूर्ण आर्थिकी देखेंगे, भारत में कृषि उत्पादन देखेंगे, विश्व कृषि उत्पादन देखेंगे, विश्व खनिज उत्पादन आंकड़े देखेंगे, सारा ट्रिक से याद करेंगे, भारत के खनिज उत्पादन आंकड़े देखेंगे, विश्व नगरीकरण देखेंगे, भारत नगरीकरण देखेंगे, जनसंख्या देखेंगे, सारा मैटर ट्रिक से होगा। फिर आपको ये पता चलेगा कि जो ये 30 मिनट हैं जीवन की सबसे महत्वपूर्ण थी। आप यूपीएससी दे रहे हो, बीपीएससी दे रहे हो, आरएएस दे रहे हो, एमपीपीएससी दे रहे हो, 2022 में कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं, 2021 के लास्ट में कोई एग्जाम आप दे रहे हैं, 2022 में कोई दिसंबर 2021 में एग्जाम है आपका, अथवा 2022 में पूरे में कोई एग्जाम है, आर्थिकी यही रहेगी, इसमें से कुछ भी बदलने वाला नहीं है। अब आपको क्या करना है, याद कैसे होगा वो ये देखिए, आप सीधा सीधा देखते जाइए। अभी निकाले देते हैं सारा। <clears throat> देखिए सबसे पहली जो मैंने आर्थिकी पूरी है 2021-22 की, अरे ज्वार मक्का कट गए, अरे ज्वार मक्का कट गए, अरे अरे से बोला अरहर, ज्वार ज्वार उत्पादन, अरहर उत्पादन, मक्का मक्का उत्पादन कट, कर्नाटक पहले स्थान पे है। चावल में तीन राज्य याद रखने हैं, तीनों में से प्रश्न आता है। पहले पे बंगाल है, दूसरे पे उत्तर प्रदेश है, तीसरे पे उत्तर प्रदेश है। गेहूं का जो स्थान है दोनों में उत्तर प्रदेश, दो, एक मिनट समझिए, गेहूं का स्थान है पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे पंजाब। चावल में बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, और उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश और पंजाब, पंजाब दोनों में तीसरे स्थान पे है। आपके सर हैं, कोई मोटे सर हैं, वो बाजरा चबा रहे हैं, हमने कहा बाजरा आपने देखा ही होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोटे सर बाजरा चबा रहे हैं, मोटे मोटे अनाज, सर सरसों, बाजरा बाजरा, रा रा से क्या निकाला राजस्थान, चबा चना, चना बाजरा सरसों मोटे अनाज, इन सब में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पे है? राजस्थान पहले स्थान पे है कुल चना उत्पादन में। और चने की दाल खाते हैं आप, तो कुल दाल टोटल पल्स प्रोडक्शन में राजस्थान पहले स्थान पे है। एक और बात, ये जो आर्थिकी है ये जो रिपोर्ट आई है उसके इंग्लिश मीडियम का हमने बेस निकाला है, आरबीआई इसे ही मानती है। तो अगर कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं थोड़ी मदद और कर सकता हूँ आपकी। कुल खाद्यान्न उत्पादन में क्या करना है? उत्तर प्रदेश, कुल उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे, मध्य प्रदेश दूसरे पे, पंजाब तीसरे पे। मोटे सर क्या खा रहे हैं? बाजरा। मोटे मोटे अनाज, सर सरसों, बाजरा से बाजरा, चबा रहे हैं चना, और चना बाजरा हो गया। अब राजस्थान पहले स्थान पे इन सब में। याद हो गया हो तो प्लीज़ इतने पे आप कमेंट कीजिए। आगे समझते हैं दूसरा पेज, लंबी वीडियो रहेगी, बहुत इंपॉर्टेंट होता है आर्थिकी तैयार करना, डाटा बहुत होता है इसमें। सूरजमुखी में कौन है? कर्नाटक, सूरजमुखी उत्पादन में। कुल तिलहन अर्थात जिनसे तेल निकलता है वो राजस्थान पहले पे है, और गन्ना में यूपी पहले पे, महाराष्ट्र दूसरे पे। कपास के दो याद रखिए कम से कम, गुजरात पहले पे और तेलंगाना दूसरे पे। आलू की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश का रिकॉर्ड हाल फिलहाल में किसी से नहीं टूटने वाला। नंबर दो पे बंगाल है। अगर आप UPSC, UPPSC, BPSC, RAS, MPPSC की तैयारी कर रहे हैं, गारंटी से प्री निकालना हो आपको, 2022 की भी तैयारी आपको करनी हो तो आप संपर्क करें आरएमयू से। वीडियो क्लासेस होती हैं, नोट्स अवेलेबल होते हैं ट्रिक वाले, सब्जेक्ट वाइज नोट्स आपको मिल जाएंगे ट्रिक से। Triple nine seven two nine five three two two seven four one seven double four double five double four पर। अब आप समझिए, सुपारी कट गई भाई, कर्नाटक ही है पहले स्थान पे, सुपारी और सूरजमुखी दोनों में। सासू कट गई, सासू सुपारी और कर्नाटक, सुपारी और सूरजमुखी में। नारियल कल लेके आए थे आप, नारियल में केरल, काजू महाराष्ट्र। कुल फल उत्पादन, अंधा फल खाता है, अंधा फल खाता है। कुल फल प्रोडक्शन में अब कौन हो गया है? आंध्र प्रदेश। पहले कौन था? उत्तर प्रदेश का नाम आता था इसमें। कुल सब्जियां कहाँ हैं? वेस्ट बंगाल में। इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है सब्जियों वाले मामले में, डाटा मिसमैच हो रहा है, ठीक है। और अगर बंगाल ऑप्शन में नहीं है तो आप उत्तर प्रदेश के साथ जाएंगे। पर हेक्टेयर में, पर हेक्टेयर में सर्वाधिक जो खपत हुई है उर्वरक की, मतलब खाद का प्रयोग किया गया है, वो तेलंगाना में किया गया है। और टोटल वो तो उत्तर प्रदेश है ही है, उर्वरक खपत में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। एक चीज़ और समझिए, यहाँ से एक और छोटी सी ट्रिक देते हैं। चाची आप गेहूं को चाट लो, चाची हमारी हैं, हमने कहा गेहूं को चाट लो, हमने लिख लो आप इसे कहीं, चाची आप गेहूं को चाट लो, ठीक है। चाची, चा फॉर चावल, ची फॉर चीन, चीन पहले स्थान पे, इसमें यह भी डाटा याद रखिए, चीन पहले पे है और भारत दूसरे पे, चीन पहले पे और भारत दूसरे पे। चाची चावल में चीन पहला नंबर, ये पूरा डाटा ऐसे ही मिलेगा, चीन पहला प्रोडक्शन विश्व में, भारत दूसरा। चाची चावल हो गया, आप आलू प प्याज, गेहूं को कोयला, चा चाट टमाटर, टमाटर त से इसी से निकाला तमाकू, टमाटर में, तमाकू में, चाय में, कोला में, गेहूं में, प्याज में, आलू में और चावल में चीन पहले स्थान पे है विश्व में और भारत दूसरे स्थान पे है। सीमेंट के उत्पादन में प्रथम चीन और भारत का द्वितीय स्थान है। टोटल सीमेंट के प्रोडक्शन में भी। दोबारा समझते हैं इसे यहीं से। चाची आपकी होंगी होंगी, हमने कहा चाची आप गेहूं को चाट रही हो, चा चावल, ची चीन प्रथम है और भारत द्वितीय, दिमाग में रख लो। आप आलू प्याज गेहूं को कोयला चाट चाय टमाटर तमाकू, टमाटर से इसी से निकालना, तमाकू तमाकू टमाटर चाय कोयला प्याज आलू चावल, इन सब में चीन पहले पे और भारत दूसरे पे। अगला आ जाइए, अगला समझते हैं। अब एक और बात, ज्वार मक्का कट गए थे कि नहीं कट गए थे? अम्मी माने मम्मी, ज्वार मक्का कट गई, ये पहले भी याद किया था हमने। कर्नाटक पहले पे है, सीधा सीधा बात है, ज्वार मक्का कट गए हैं। तो अमेरिका, अमी फॉर अमेरिका, अमेरिका इनके प्रोडक्शन में पहले स्थान पे है विश्व में। विश्व में पहले पे कौन? अमेरिका। भारत में पहले पे कौन? कर्नाटक। याद हुआ नहीं हुआ? कमेंट करके बता दो। जौ सर्वाधिक कहाँ है? रूस में। कॉफ़ी ब्राज़ील में है। प्राकृतिक रबर थाईलैंड में है। कोकोआ बीन्स कोटे डी आइवर में है। देख लिए, फिर समझा रहा हूँ। अगर आपको ऐसे ही आर्थिकी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, economy, छोटी छोटी ट्रिक्स से जहाँ आपको फैक्ट याद रहेंगे प्री के लिए, तो वो सब करने के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। आरएमयू गारंटेड बैच चलते हैं। 2022 यूपीएससी UPPSC के लिए बैच शुरू है। फीस भी बहुत नॉमिनल है वीडियो क्लासेस की। जो काम आपका 2 लाख रुपए में नहीं होता वो यहाँ से फैक्ट याद हो जाते हैं, चाहे आपका मीडियम हिंदी है अथवा अंग्रेजी। ट्रिकी ऐसी होती है, आप सोच लो, अम्मी माने मम्मी होती है, ज्वार मक्का कट गए, वास्तव में ही कट गए हैं। ज्वार मक्का भारत में कर्नाटक प्रथम, अम्मी फॉर अमेरिका, अमेरिका प्रथम विश्व में। आगे आ जाइए, मसाले में भारत पहले स्थान पे है, नारियल में इंडोनेशिया और केला में भारत। नवरत्न कंपनियों की संख्या वर्तमान में 14 है, महारत्न कंपनियों की संख्या 10 है, कोर उद्योग 8 ही होते हैं। यहाँ जो प्रश्न बनता है कोर उद्योग में सर्वाधिक जो बल दिया गया है, भारांक है, वो रिफाइनरी उत्पाद को दिया गया है। पहली गणना हम साथ साथ ही करते हैं, ये साथ साथ शब्द याद रखना, सात के लिए प्रयोग करता हूँ मैं। पहली आर्थिक गणना सात सात सतहत्तर में हुई है, सातवीं आर्थिक गणना चालू हो गई है त्रिपुरा से, चल रही है अभी ये। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में जो वर्तमान में आधार वर्ष है वो 2012 है। सर्वाधिक एनएच जो है नेशनल हाईवे महाराष्ट्र में है, दूसरे नंबर पे यूपी में है। ये फैक्चुअल है। आगे चलते हैं। <clears throat> पवन तुम, पवन तुम तमिलनाडु, पवन ऊर्जा के प्रोडक्शन में पहले स्थान पे कौन है? तमिलनाडु। सौर ऊर्जा में कर्नाटक। भारत में जो सर्वाधिक विदेशी पर्यटक आए हैं वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं? बांग्लादेश से। प्रजनन दर जो सर्वाधिक है वो 3.2 बिहार की है, यूपी की दूसरे नंबर पे है 2.9। संपूर्ण भारत में जो है वो 2018 में जो रिपोर्ट आई थी उसके अकॉर्डिंग 2.2 है। मातृ मृत्यु दर या अनुपात कहिए इसे, 1 लाख बच्चों का जो जन्म होता है उस पर नापी जाती है। भारत का 113 है। सर्वाधिक राज्य में जो है वो है असम में है 215, उत्तर प्रदेश की एक सौ सतानवे है लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक। लीची उत्पादन में पहला स्थान है बिहार का। सर्वाधिक फल विश्व में प्रोडक्ट करता है चीन। सर्वाधिक अंडे, अंडे मछली आंध्र प्रदेश।
अंडा और मछली दोनों कहाँ होते हैं? अंडा, मछली और फल तीनों चीज़ में कौन है पहले स्थान पे? आंध्र प्रदेश। सर्वाधिक ऊन राजस्थान पैदा करता है। मांस और दूध हम उत्तर प्रदेश वाले पैदा करते हैं। मांस इसमें गलत हो जाएगा, दिमाग में लगा लीजिए, मांस, सर्वाधिक मांस उत्तर प्रदेश में पैदा होता है, पहला स्थान है। विश्व में सर्वाधिक वन रूस में है, दूसरे नंबर पे ब्राजील है, दसवें नंबर पर भारत है। सीमांत जोग, इनका आकार आप लिखिए। अब सीमांत वाला प्रश्न नहीं आएगा, लघु जोत वाला प्रश्न दिखाई देगा आप लोगों को। लघु जोत फैक्टर बिल्कुल याद कर लीजिए। सीमा से जो बड़ी हो, सीमा से बड़ी सीमा, जहां सीमा ही खत्म हो रही है, एक हेक्टेयर से कम, अर्थात एक हेक्टेयर से कम सीमांत जोत हो गई। लघु जोत एक से दो हेक्टेयर तक, अर्ध मध्यम जोत दो से चार हेक्टेयर तक, मध्यम जोत चार से दस हेक्टेयर तक, बृहत जोत दस हेक्टेयर और इससे अधिक होती है। आगे चलते हैं। अब मैं आप लोगों से ये कह रहा हूँ, अगर आप लोगों को ये पूरी वीडियो मुझसे चाहिए, ये मैंने पूरा ट्रिक से बना दिया है वर्ल्ड का भी और अभी का भी, तो आप कमेंट कीजिए। मैं हाँ बाबू मेरे शाम को मुझे गांव ले चलना, मेरे सात लाख तेरे साथ मेरे दस लाख डूब गए, अरुण की मशीन हद है भाई, सानेन बकरी के बारे में भी बता दिया है, जीप और पेट्रोल अमेरिका अमेरिका उत्पादन उत्पादन सब बता दिया है। अगर आप सहमत हो तो प्लीज़, अगर ऐसे पढ़ना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं आगे की वीडियो भी आपको अवेलेबल करा देता हूँ। Have a nice day, bye.